आज में आपको सुन्दर काण्ड का पाट्ट काण्ड का पाट्ट करने के जो जो फाइदें और जो जो लाब होते हैं उनको मैं आपको विस्तार से आज मैं आपको बताऊंगा सुन्दर काण्ड एक ऐसा गरंथ है जो कि प्राया सबी लोगों के घर में पाया जाता है यह अब उस तक लगबख सबी घरों में विद्धिमान रहती है और लोग कुछ लोग पाट करते हैं कुछ नहीं करते हैं और कोई मंगलवार को करता है कोई सनिवार को करता है तो कोई रोज करता है मगर इसके जो फाइदे और ताक्ते और असीम शक्तिया जो इस सुन्दर कांड के पाट करने से प्राप्त होती है इसके बारे में ज्यादा लोग अनविग्य हैं क्योंकि मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जिस गर के अंदर सुन्दर कांड का पाट होता है चाहे एक दिन मंगलवार में ही क्यों नहों उस गर के उपर किसी भी प्रकार की बुरी ताक्तों का समाविस नहीं हो सकता उस गर के किसी भी सदिस्से का कोई भी आहित नहीं कर सकता है चाए हजारों सत्रूई क्यों ना हो उस परिवार के अंदर जिसके गर के अंदर सुन्दरकांड का पाठ होता है उसके किसी भी सदिस्से का कोई अहित नहीं कर सकता है एक सुरक्षा का ऐसा चक्र चारो तरफ उस व्यक्ति के गर के चारो और विद्यमान रहता है जिस गर में सुन्दरकार्ण का पार्ट होता है मैं आज आपको बता देना चाहता हूँ क्योंकि सुन्दर कांड का पार्ट करने के बाद में हर्मान जी के कोई मंत्र को जपने की आवसक्ता भी नहीं रहती है क्योंकि अगर आप नित्य रूप से या मंगलवार सनिवार भी हर्मान चालिसा का पार्ट करते हैं सुन्दर कांड का पार्ट करते हैं तो अवश्य ही सुन्दरकांड के पाट से ऐसी ताक्तों का समावेश होता है ऐसी शृत्या में प्राप्त होती है जिससे कि हर प्रकार से हमारी और हमारे पूरे गर परिवार की रक्षा होती है और बुरी ताक्तों का बुरी नजर का समावेश नहीं हो सकता सुन्दर कांड बड़ा ही दिव्य और अलोकिक एक प्रसंग है और लंका से जुड़ावा है और हन्मान जी ने ताक्तों का प्रदंशन करनके जो लंका का विद्वन्स किया है उससे जुड़ा है और बड़े ही मनुरम जो इसमें कथन है जो कि मन को बड़ा ही शांती प्रदान करने वाले होते हैं यहां तक कि इतना कहा गया है कि जिसके गर में सुन्दर कांड का एक बार भी अगर पाठ होता है तो उसके गर में किसी प्रकार की गरह बादा नहीं हो सकती है नव ग्रह उसके आधिन रहते हैं जो हर मंगलवार को सुन्दर कांड का पाट करता है क्योंकि मंगल सबसे ताकतवर ग्रह होता है और जिसका मंगल मजबूत हो गया उसका कोई कुछ नहीं विगार सकता चाहे हजार सत्रू सामने आ जाए मगर उसको कोई अहित नहीं कर पाएंगी यह ताकत होती है सुन्दर कांड का पाट करने की और हनमान जी से जुड़ा कोई भी मंत्र या पाट अन्य किसी मंत्र से अधिक सकती साली नहीं हो सकता क्योंकि हनमान जी के सारे मंत्र और पाट सबसे ताकतवर है और हनुमान जी अपने भक्तों को उनके उपास ना के फल में बल और सक्ती और सुरक्षा यह तीनों चीज़े प्रदान करते हैं सिद्धी प्रदान करते हैं और हनुमान जी को प्रसंद करने के लिए अमुमन हनुमान चालिसा का पाट तो सब लोग करते हैं बड़े बुडों से लेकर सब लोगों को जादरत लोगों को हर्मान चलिसा याद होती है मगर सुन्दर कांड की बात कुछ और है क्योंकि सुन्दर कांड का पार्ट करना अर्थात 1100 बार हर्मान चलिसा का पार्ट करने के बराबर है और उसके कारण सबसे बड़ी बात ये है कि वक्त की मनो कामना जल्दी पूर्ण हो जाती है अगर आपके कारे में विलंब हो रहा है बार बार कारे कोई अटक जाता है तो आप खुद स्वयम सुन्दर कांड का मंगलवार या सनिवार को जरूर पाट करें सुबह करें या साम को करें मगर जरूर करें चमयली की तेल का दिपक जलाएं रोट का गुड का भोग लगाएं उसके बाद आप सुन्दर कांड का पाट करें सुन्दर कांड को सुमी तुलसी दास द्वारा लिकी गई साथ अध्याएं में से पाचवा अध्याए है और रामचरितमानस के सबी अध्याए बड़े ही मत्व पून हैं मगर सुन्दर कांड का महत्व अत्यादी खेगी इसलिए जाएक और पून रामचरितमानस में भगवान के गुणों को दरसाया गया है और उनकी महिमा बताई गई है दूसरी और रामचरितमानस के सुन्दर कांड की कथा कुछ अलग है इसमें भगवान के भक्त हनमान की व अटक सकती और वह सादक ऐसी शक्ति प्राप्त करता है जो कि जिस से वस्तु की काम ना करता है वह वस्तु उसे जरूर प्राप्त होती है यानि कि धारना सिंदी उस व्यक्ति को प्राप्त जाती है जो नित्य या हर मंगलवार सनिवार को या सिर्फ मंगलवार मंगलवार को कोही सुन्दर कांड का पाट कर लेता है और उस व्यक्ति का आत्म विश्वास भी इतना बढ़ जाता है कि कोई काम अटक नहीं सकता सुन्दर कांड का पाट करने से सभी काम सुतही बनने लग जाते हैं और विबिन मौनव विज्ञानिकों ने भी बताया है कि सुन्दर कांड का पार्ट आत्म विश्वास और इच्छा शक्ति को बढ़ा देता है और इस पार्ट की एक बगपंगती और उससे जुड़ावा अर्थ बगत को जिवन में कभी इन हार ना मानने की सीख प्रदान करता है इसलिए हर मंगालवार को सुन्दरकांड का पार्ट अवस्य करना चा जो हो तो उनके रुकावट पैदा करती है बूरी संगत हर प्रकार से सुन्दरकांड को व्यक्ति पार्ट करता है तो अवश्य ही वो अपने मार्ग से बिलकुल नहीं बटक सकता है और अपने लक्षय को जरूर राप्त कर लेता है और यह सुत्रयदी व्यक्ति अपने करें और आप खुड देखेंगे कि आपके जिवन में भी और आपके घर में सकार अत्मक शक्तियों का समावेश होगा शान्ती होगी और सब काम सुतही बनते चले जाएंगे और कोई प्रकार की बादा आपको नहीं सताएगी इसमें संदे नहीं है इसके अलावा जो तिसके नजरिये से अगम देखें तो सुन्दरकान का पाट घर के सभी सद्देस्यों के ओपर मंडरा रहे अशुप ग्रहों से भी चुटकारा दिला देता है जो ग्यक्ति पाट करता है उसके घर तो सान्त होगे ही साथ ही साथ उस गर में रहने वाले और भी लोग जिनके गरह बादा से वो परिशाने पिड़ी थे काम अटक रहे हैं काम बिगड रहे हैं हर प्रकार की कोई प्रकार की बादा है चायबान सिक बादा है वो सारी बादा हैं दूर हो जाती है और जो पाट कर नहीं सके तो पा यानि कि हमारी आत्मा की शुद्धी आत्मा सुद्ध होती है और सुन्दरकांड का पार्ट करने से आत्मा परमात्मा से मिलने के लिए तयार होती है यानि कि हमारी मन की भी इस प्रकार से सुद्धी हो जाती है कि हम परमात्मा के उस द्वार में प्रविश करने की योगे बन जाते हैं जो कि लाखो क्रोडों लोगों के लिए भी बड़ा ही दुल्लब है और सुन्दरकांड का पाट करने से हमें एक ऐसी जीवन में हमें उचाई मिलती है हम उस उचाईयों को छोड़ सकते हैं और दुनिया में हम अपना एक अलग छवी बना सकते हैं क्योंकि जिसका मं करने से चुटकारा मिलता है क्योंकि सुन्दरकांड का पाट एक तीर से कई निशाने लगाने का काम करता है इसके पाट करने से रोग और जरजरता समापत होती है और दरिदता भी खतम होती है और रूपए पैसा की आवक भी घर में बननी सुरू हो जाती है मानसिक सुब भी इस सुन्दरकांड के पार्ट से प्राथ होता है यानि कि जो व्यक्ति जिस गर में सुन्दरकांड का नित्यत या मंगल सनिवार रविवार को पार्थ होता है तो सुन्दरकांड का पाट के कारण निरंतर करने के कारण उसके घर में और स्वयम उस व्यक्ति के मन में मांसिक शुक्र और शान्ति की प्राप्ति होती है अगर समय ना मिल सके तो रिव्यार को ही जब ज़्यादा तर लोगों की छुटियां होती है तो उस समय सभी परिवार वाले मिलकर के अगर साथ में बैट करके सुन्दरकांड के पुस्त के हाथ में लिकर के एक स्वर में साथ में सुन्दरकांड के पाट का अपग्यास करते है तो एक साथ आपको सभी के दुख और धरिदता दूर होती है और गर में सुक शान्ती का संचार होता है बुरी सक्तियों को उस गर से चले जाना पड़ता है और हर प्रकार्ड की अन्होनी से भी हमारी रक्षा होती है यानि कि अगर आप किसी ऐसे स्थान पर रहते हैं जो कि सुनसान शेतर है या आपको हमेशा कोई न्होनी होने का बुरी कट्टा होने का डर रहता है तो जरूर ऐसे व्यक्ति को तो सुन्दरकार्ड का पाट करना ही चाहिए खुद देखेंगे उनका मनोबल मजबूत होगा और चारो तरफ सुनसा का चक्र उस व्यक्ति के विद्यमान रहेगा जो कि आने वाले समस्याव से उसको छुटकारा दिला देगा इसमें संदे नहीं है धन्यवाद झाले समस्याव जड़े लाद करना ही भाद करेंगे लाद करेंगे झाले समस्याव जड़े लाद देखेंगे